नमस्कार दोस्तों, तो शुरू करते हैं। हाल ही में विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया गया? आपके ऑप्शन है एक मार्च, तीन मार्च, दो मार्च या अट्ठाईस फरवरी। तो इसका सही उत्तर है बी, तीन मार्च को विश्व वन्य दिवस, वन्य जीव दिवस मनाया गया। बढ़ते हैं इससे जुड़े हुए और सवालों की तरफ। अभी हाल ही में एक मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। पर्यावरण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण दिवस, विश्व गौरैया दिवस आने वाला है बीस मार्च को। विश्व वानिकी दिवस ये इक्कीस मार्च को आएगा। विश्व जल दिवस ये बाईस मार्च को आएगा। और इसके अलावा विश्व पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को आएगा। ये दिवस बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में पूसा कृषि मेले का आयोजन किस शहर में किया गया? आपके ऑप्शन है नई दिल्ली, जयपुर, लखनऊ या मुंबई। तो इसका सही उत्तर है नई दिल्ली। ए नई दिल्ली इसका सही उत्तर होगा। नई दिल्ली में हाल ही में पूसा कृषि मेले का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न, हाल ही में किसे भारतीय पुरुष हॉकी टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन हैं Scotty Bowman, Mike Babcock, Craig Fulton या बैरी ट्रोज। तो इसका सही उत्तर है सी, क्रेग फुल्टन। जी हाँ, क्रेग फुल्टन को भारतीय पुरुष हॉकी टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है। बात करते हैं क्रेग फुल्टन की, तो टोक्यो ओलंपिक चैंपियन बेल्जियम के ये सहायक कोच रहे हैं, दक्षिण अफ्रीका के निवासी हैं। इनको भारतीय हॉकी का नया कोच नियुक्त किया गया है। इससे पहले ग्राहम रीड भारतीय टीम के कोच रहे, जो 2019 से 2023 तक भारतीय टीम के साथ दिखे और उनकी देखरेख में भारतीय टीम ने ओलंपिक में इकतालीस वर्षों, यहाँ पे गलत हमने कर दिया है, इकतालीस वर्षों के बाद कांस्य पदक जीता था। इकतालीस वर्ष के बाद भारतीय टीम ने कांस्य पदक जीता था ग्राहम रीड की देखरेख में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में कौन सा राज्य वैश्विक उत्तरदायी पर्यटन शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है? आपके ऑप्शन है उड़ीसा, केरल, मणिपुर या कर्नाटक। तो इसका सही उत्तर है बी, केरल। केरल जो है इसका सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
और उस प्रश्न से पहले जान लेते हैं कुछ केरल के बारे में। केरल में मंदिर में अनुष्ठान कर्तव्यों को पूरा करने के लिए एक रोबोटिक हाथी पेश किया गया। मैनहोल साफ करने के लिए रोबोटिक स्कैवेंजर्स का उपयोग करने वाला पहला राज्य केरल बना है। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट केरल हाईकोर्ट बना है। केरल ने पहली राष्ट्रीय बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 जीती है। तो केरल के बारे में बहुत कुछ हुआ। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में किसे केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन हैं अरुण कोहली, जिष्णु बरुआ, प्रमिला जयपाल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है बी, जिष्णु बरुआ को केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने जिष्णु बरुआ को 27 फरवरी 2023 को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। चलते आगे और भी जो हाल ही में नियुक्तियाँ हुई हैं उनके बारे में भी बात करते हैं। राजेश मल्होत्रा, इनको पीआईबी का प्रधान महानिदेशक नियुक्त किया गया। इसके अलावा विश्व स्तर पर निकोला फॉक्स को नासा ने पहली बार एजेंसी की महिला विज्ञान प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है। अगले जो नियुक्ति है वो है शैलेश पाठक जी की, जिनको फिक्की ने अपना महासचिव नियुक्त किया। इसके अलावा आर एस रीन ने डायरेक्टर जनरल क्वालिटी इंश्योरेंस का पदभार ग्रहण किया। और एक महत्वपूर्ण नियुक्ति हुई है अफसा खान की, जिनको संयुक्त राष्ट्र ने कुपोषण समाप्त करने के अभियान हेतु प्रमुख पद पर नियुक्त किया है। चलिए बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। ट्रिपल जंपर ऐश्वर्या बाबू पर डोपिंग को लेकर कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है? आपके ऑप्शन है दो साल, तीन साल, चार साल या फिर पाँच साल। तो इसका सही उत्तर है सी, ऐश्वर्या बाबू पर चार वर्ष का प्रतिबंध लगाया गया है, डोपिंग में पकड़ी गई हैं इसलिए। इसके बारे में और जानते हैं। हमारी जो डो, दो डोपिंग एजेंसी है, नाडा और वाडा। नाडा हमारी राष्ट्रीय एजेंसी है और वाडा विश्व स्तर पर एंटी डोपिंग एजेंसी है। तो बात करते हैं, प्रतिबंधित दवा एनाबॉलिक स्टेरॉयड के सेवन को लेकर नाडा ने ऐश्वर्या बाबू पर चार साल का प्रतिबंध लगाया। ऐश्वर्या बाबू पर चार साल का प्रतिबंध लगाया, खेलने पर प्रतिबंध लगाया। बयान जो शब्द गलत टाइप हुआ है।
अगला, नाडा जो है उसकी स्थापना 24 नवंबर 2005 को की गई। यह भारत में डोपिंग संबंधी जांच करने वाली संस्था है जिसका अध्यक्ष भारत के खेल मंत्री होते हैं। बात करें वाडा की तो पूरे विश्व में <coughs> पूरे विश्व में एंटी डोपिंग एजेंसी वाडा है, जिसकी स्थापना 10 नवंबर 1999 को हुई थी और उसका मुख्यालय मॉन्ट्रियल कनाडा में है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में बान थ्रुओंग किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? आपके ऑप्शन है कांगो, वियतनाम, सूडान या नाइजीरिया। तो इसका सही उत्तर है बी, बान थ्रुओंग वियतनाम के। वियतनाम एक छोटा सा देश है, उसके राष्ट्रपति बने हैं। बान थ्रुओंग के अलावा कुछ और नियुक्तियों पे चर्चा करते हैं। हाल ही में जो नियुक्त हुए हैं, एक बोला टिनुबू जो कि नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। इसके अलावा निकोस क्रिस्टोडिलाइड्स साइप्रस के नए राष्ट्रपति बने हैं। इसके अलावा डोरिन रिसियन को माल्डोवा का नया प्रधानमंत्री चुना गया है और चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति पेट्र पावेल बने हैं। हाल ही में किस राज्य ने शीतलन कार्यक्रम को लागू करने के लिए यूएई के साथ समझौता किया है? आपके ऑप्शन हैं गुजरात, हरियाणा, तमिलनाडु या उत्तराखंड। तो इसका सही उत्तर है तमिलनाडु। जी हाँ, तमिलनाडु ने जो है शीतलन कार्यक्रम को लागू करने के लिए यूएई के साथ समझौता किया है। बात करेंगे हम तमिलनाडु की, और तमिलनाडु के बारे में और भी जानेंगे हाल ही के कुछ प्रश्न। भारत का तमिलनाडु के बारे में पहला हाल ही में हुआ है, भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट चेंगलपट्टू, एक जगह है तमिलनाडु में चेंगलपट्टू, वहां पे भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया गया। इसके अलावा तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने पुधुमाई पेन योजना के दूसरे चरण की शुरुआत की। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आरटीआई की जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य तमिलनाडु ही है। हाल ही में एशिया शतरंज महासंघ ने किसे प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया है? आपके ऑप्शन हैं डी गुकेश, संकल्प गुप्ता, आदित्य मित्तल या राजीव अग्रवाल। तो इसका सही उत्तर है ए, यानी डी गुकेश को शतरंज महासंघ ने प्लेयर ऑफ द ईयर से सम्मानित किया है। अगला प्रश्न, केंद्र सरकार निम्नलिखित में से किस शहर के बेगमपेट हवाई अड्डे पर नागरिक उड्डयन अनुसंधान संगठन की स्थापना करेगी? आपके ऑप्शन हैं चेन्नई, अहमदाबाद, मुंबई या हैदराबाद। तो इसका सही उत्तर है हैदराबाद। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। केंद्र सरकार हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे पर नागरिक उड्डयन अनुसंधान संगठन की स्थापना करेगी। अगला प्रश्न, मार्च 2023 में आरबीआई ने निम्नलिखित में से किस पर तीन करोड़ छाछठ लाख छः हजार रुपये का जुर्माना लगाया है? आपके ऑप्शन अमेजॉन पे, गूगल पे, फोन पे या पेटीएम। तो इसका सही उत्तर अमेजॉन पे। अमेजॉन पे पर आरबीआई ने नियमों के विपरीत जाने की वजह से तीन करोड़ छाछठ लाख छः हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। बढ़ते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस जगह पर कैच द रेन कैंपेन 2023 लॉन्च किया? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न प्रश्न है। कैच द रेन कैंपेन 2023। आपके ऑप्शन है नई दिल्ली, भोपाल, लखनऊ या जयपुर। तो इसका सही उत्तर है नई दिल्ली। ए नई दिल्ली इसका सही उत्तर होगा। नई दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कैच द रेन कैंपेन 2023 लॉन्च किया। बात करेंगे इस अभियान की, तो इस अभियान में राष्ट्रपति ने पेयजल की सततता के लिए जल शक्ति अभियान कैच द रेन 2023 नई दिल्ली में लॉन्च किया। यह अभियान मानसून के मौसम में जल संरक्षण को जल अभियान में बदलने का एक प्रयास है। इस साल के अभियान का विषय पेयजल के लिए स्रोत सततता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जल शक्ति से नारी शक्ति पर एक वीडियो और एक स्मारक डाक टिकट भी लॉन्च किया। इसके अलावा उन्होंने स्वच्छ सुजल शक्ति की अभिव्यक्ति भी जारी की। यह स्वच्छ भारत मिशन, ग्रामीण जल जीवन मिशन और राष्ट्रीय जल मिशन की कहानियों का संग्रह है। बात करते हैं अब अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके लिए है जिसका कमेंट करके हमें उत्तर बताना है। हाल ही में जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? आपके ऑप्शन भी दिए हैं, ए New Delhi, B Bhopal, C Kolkata, D Lucknow. इसका उत्तर हमें बताइए कमेंट करके। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।